ओके, तो इसकी पहली वाली वीडियो में हम लोगों ने बात किया था बीएससी सिक्स सेमेस्टर और लास्ट सेमेस्टर के मैथमेटिक्स के फर्स्ट पेपर के ऊपर। मतलब हमारा जो चल रहा था वो कौन सा चल रहा था, एम इलेवन के ऊपर हम लोगों ने बात कर लिया। और उस पर बात करने के बाद हम लोगों ने आपको बताया कि अगली वीडियो में हम लोग आपको बताने वाले हैं कि ये ऑप्शनल क्यों लिखा है, ये जो है ये ऑप्शनल क्यों लिखा है, और एम ट्वेल्व के बाद जो एम थर्टीन है उसका क्या कंसेप्ट है उस टॉपिक के ऊपर। तो पहले मैं आपको ये समझा देता हूँ कि देखो बीएससी लास्ट और सिक्स सेमेस्टर में आपको तीन पेपर पढ़ना होता है, लेकिन आप लोगों को जो एम इलेवन है वो कंपलसरी पढ़ना है और एम ट्वेल्व और एम थर्टीन में आप लोगों को क्या है, एक ऑप्शनल है। मतलब एक तो आपको special theory of relativity choose करना है या फिर आप लोगों को चूज करना है नंबर थ्योरी। तो इस वीडियो में हम लोग पहले ये डिस्कस करेंगे कि स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी आपको लेना है या फिर नंबर थ्योरी लेना है, स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में क्या है और नंबर थ्योरी में क्या है। तो मैं आपको इस वीडियो में पहले ये समझा देता हूँ इन दोनों के बीच के डिफरेंस को कि स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में क्या है और नंबर थ्योरी में क्या है। और फिर हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि इसका सिलेबस क्या है स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, और कितना इंपॉर्टेंस है और कितना इंपॉर्टेंस भी है और कितना इंपॉर्टेंट भी है स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को पढ़ना, क्योंकि आप लोगों को special theory of relativity BSc six semester में फिजिक्स में भी पढ़ाया जाता है और आप लोगों को मैथमेटिक्स में भी पढ़ाया जाता है। तो फिजिक्स में आप लोगों को यहाँ पर क्या है, दो चैप्टर्स है, मतलब एक यूनिट के कुछ चैप्टर्स है वो पढ़ना होता है, और आपको अगर देखा जाए तो स्पेशल तौर पर मैथमेटिक्स में चार यूनिट पढ़ना होता है जो कि एक बुक के बराबर है। तो इस डिफरेंस को भी हम लोग समझेंगे। तो मैं आपको सबसे पहले समझा देता हूँ इस टॉपिक को। मैंने आपको बोला था कि maximum 90% student special theory of relativity को चूज करते हैं। इसका रीज़न यही है कि special theory of relativity physics का पार्ट है, मतलब ये है कि हम लोग के लिए नोन है, इसको हम लोगों ने पहले फिजिक्स में पढ़ा है और हम लोग जानते हैं क्या होता है स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, क्योंकि जब हम लोग को क्वांटम मैकेनिक्स भी पढ़ाया गया था तो भी हम लोग को बताया गया था कि क्वांटम मैकेनिक्स अगर आप लोग को समझ गया तो बहुत ईजी हो जाता है स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी समझने के लिए, ठीक है। तो ये भी एक रीज़न है कि special theory of relativity physics में पढ़ लिया रहता है और हम लोग इस चीज़ को सुनते रहते हैं कि हाँ ये फिजिक्स फिजिक्स फिजिक्स, तो ये आपको ईजी जाता है। और अब हम लोग बात करते हैं नंबर थ्योरी के ऊपर। तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि पुरानी वीडियो हम लोगों ने क्या बात किया था, हम लोगों ने एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा पढ़ा था, जिसमें हम लोग <clears throat> ने देखो ये एक ग्रुप ऑटोमेशन, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन और ये लास्ट चैप्टर हमारा matrix of linear trans transformation and linear product space. तो इसके ऊपर हम लोगों ने बात कर चुका है। अब हम लोग आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में। इसको समझने से पहले हम लोग पहले समझ लेते हैं कि हम लोगों को जो नंबर थ्योरी है, जो कि हमारा ऑप्शनल पेपर है, इसकी वीडियो हम लोग इस वीडियो के अगली वीडियो में बात करेंगे। इसके टॉपिक के ऊपर, इसमें क्या क्या है, इसको डिटेल्ड में समझेंगे, ठीक है। और वहाँ पर ये भी बात करेंगे कि हम लोग को कौन से फोर यूनिट पढ़ना होता है। तो मैं आपको पहले डिफरेंस बता देता हूँ, ठीक है। नंबर थ्योरी क्या होता है पहले समझ लेते हैं। मैंने जैसे आप लोग को समझा है कि स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी क्या है। अगर हम लोग स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को समझने जाएंगे तो हम लोग को शायद ये वीडियो को एक से दो घंटे को एक्सटेंड करना होगा। तो हम लोग अभी फिजिक्स के लिए वो ना पढ़ा रहे हैं, ना अभी हम लोग मैथमेटिक्स को स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी पढ़ा रहे हैं। जब वो हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है, स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के यूनिट्स, तो वहाँ पर हम लोग उसको डीपली में डिस्कस करेंगे। लेकिन मैं आपको जो ऊपर ऊपर तौर पे मैंने अभी आप बता दिया हो कि क्या पढ़ना होता है स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में, बस वही आप लोग को फिजिक्स में स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी पढ़ाया जाता है। और ये समझ लीजिए कि आपको मैथमेटिक्स में उसको प्रूफ किया जाता है विद हेल्प ऑफ इक्वेशंस, ठीक है ना। किसी भी थ्योरी का सॉल्यूशन क्या है, कि उसका इक्वेशन क्या है, ठीक है ना। स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी किस चीज़ पे बेसिस पे काम करती है, ठीक है ना। न्यूटन ने क्या दिया है, एम, क्या दिया है, एम सी स्क्वायर क्या दिया है, वही सब चीज़ों के ऊपर हम लोग बात करते हैं, ठीक है ना। E is equal to M C square के ऊपर बात करते हैं और उसके प्रूफ को हम लोग देखते हैं हमारे मैथमेटिक्स के ऊपर। तो ये हो गया आप लोग का स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। अब है नंबर थ्योरी। पहले समझ लेते हैं नंबर थ्योरी होता क्या है, ठीक है ना। ये है प्योर मैथमेटिक्स का एक पार्ट है, ठीक है, एक ब्रांच बोल सकते हो, ठीक है ना। क्या लिखा देखो यहाँ पे, number theory is a branch of pure mathematics devoted primarily of the study to the integrals and integers and integer valued function. यहाँ पर बातें होती है इंटीजर्स के ऊपर और इंटीजर वैल्यूड फंक्शन के ऊपर, ठीक है ना। जो जर्मन मैथमेटिशियन है कौन, कार्ल फ्रेडरिच गॉस सेड, इन्होंने क्या बोला है, mathematics is the queen of science and number theory is the queen of mathematics. समझ लीजिए इस चीज को, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। इतनी बड़ी बात बोल दी है इस जर्मन मैथमेटिशियन ने कि मैथमेटिक्स अगर क्वीन ऑफ साइंस है तो जो नंबर थ्योरी है उसका क्वीन ऑफ मैथमेटिक्स है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत थ्योरी बेस्ड बोल सकते हो आप लोग, तो ये है। अब ये रीज़न यही है, मैं आपको बता दूं कि नंबर थ्योरी ज़्यादा स्टूडेंट्स क्यों नहीं लेते हैं, क्योंकि क्या होता है पता है क्या, ये थोड़ा सा अलग पार्ट हो जाता है। वैसे इसमें भी ग्रुप थ्योरी के ऊपर बात करते हैं और ज़्यादातर देखा जाए तो इसमें थ्योरी के ऊपर बात होती है कि क्या होता है binary relations, group theory, Boolean algebra क्या होता है, लेटिस क्या होता है, डिविजिबिलिटी एंड कॉन्ग्रुएंस क्या होता है, ठीक है ना। तो ये थ्योरी पार्ट है और थोड़ा सा अलग हो जाता है फिजिक्स से। मतलब कैसा होता है, ज़्यादातर स्टूडेंट्स क्या होते हैं बीएससी में, एक तो कंप्यूटर साइंस के होते हैं या फिर पीसीएम ग्रुप के होते हैं, तो उन लोग को आदत होती है इक्वेशन सॉल्व करने की और थ्योरी पढ़ने की, और फिजिक्स के रिलेटेड अगर हो तो उनको ज़्यादा मज़ा आता है। लेकिन जो नंबर थ्योरी है थोड़ा सा अलग पार्ट हो जाता है। जो पार्ट हम लोगों ने, अगर मैं आपको बता दूं उसका शुरुआती दौर जहाँ पे हम लोगों ने पढ़ा था वो बीएससी के मैथमेटिक्स में पढ़ा था, तो उतना डिटेल में वहाँ पे नहीं पढ़ाया जाता, यहाँ पर आके आपको डिटेल में पढ़ाया जाता है। तो अब दोनों में से आप लोग को एक चूज़ करना है। तो मैं आपको सजेशन करूँगा कि आप लोग दोनों में से एक ही पेपर दे सकते हो, दोनों में से एक पेपर आपको देना ज़रूर है, लेकिन आपको जो नंबर थ्योरी है आपको समझना है। अगर आप लोग को बीएससी में हायर स्टैंडर्ड में स्टडी करना है तो बहुत इंपॉर्टेंट है वहाँ पर नंबर थ्योरी को समझना, जानना, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा उसको आगे ले गया, उसके कंसेप्चुअल को बात की गई है। और जो स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है, मैंने आपको वही बता दिया हूँ कि वो फिजिक्स में आता है करके थोड़ा सा हमको ईजी लगता है, ऐसे कुछ ईजी वीजी कुछ होता नहीं है। तो ये है कि अगर आप लोग हायर स्टडी में हायर स्टडी में नंबर थ्योरी के ऊपर ही पढ़ाई की जाती है, ठीक है ना, कि बहुत बड़ा पार्ट है यहाँ पे बोल दिया गया mathematics is the queen of sciences and number theory is the queen of mathematics. तो ये समझ गया आपको। अब इसके डीपली में बात करेंगे हम लोग अगली वीडियो में, जब हम लोग बात करेंगे नंबर थ्योरी के ऊपर और आप डिटेल में समझेंगे क्या होता है नंबर थ्योरी, और फिर हम लोग इसके चैप्टर्स को भी स्टार्ट करेंगे। लेकिन इस वीडियो में हम लोग क्या बात करने वाले हैं आज, स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। तो देखो स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में आप लोग को चार चैप्टर पढ़ना है, ठीक है। First one is foundation of special theory of relativity, chapter number two जिसको आप चैप्टर नंबर सिक्स भी बोल सकते हो, रिलेटिविस्टिक्स काइनेमेटिक्स, और चैप्टर नंबर थ्री बोलेंगे इसको हम लोग tensor and space time structure. बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत लेंदी चैप्टर, लेकिन इजी चैप्टर ये, इसको आपको अच्छे से पढ़ना है। और लास्ट चैप्टर हमारा चैप्टर एट रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स। तो ये है हमारा फोर चैप्टर्स। इसके डिटेल के ऊपर बात करेंगे कि foundation of special theory of relativity में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, फिर हम लोग बात करेंगे इसके अगले अगले टॉपिक्स के ऊपर, फिर अगले चैप्टर के ऊपर जाएंगे, फिर tensor and space time structure के ऊपर जाएंगे और रिलेटिविटी मैकेनिक्स के ऊपर जाएंगे। देखो दोनों का जो वेटेज है वो सेम है, आपको जितना स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में मार्किंग है उतनी आपको वो भी है। और अगर आप लोग ये सोच रहे हो कि कहाँ पर स्कोर करना ज़्यादा है, तो नंबर थ्योरी में ज़्यादा स्कोर कर सकते हो आप लोग, लेकिन जो आप लोगों की आदत है पढ़ने की, क्वेश्चंस की सॉल्व करने की, थे मतलब क्या बोलेंगे उसको, डेफिनेशंस को पढ़ने की, क्वेश्चन को सॉल्व करने की, वो आपको स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में मिल जाएंगी। तो अब हम लोग चलते हैं डिटेल में बात करते हैं foundation of special theory of relativity के ऊपर। ओके, तो ये हमारा स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी का फर्स्ट चैप्टर, या फिर इसको आप लोग बोल सकते हो चैप्टर नंबर फाइव। इसमें क्या पढ़ना है आपको, foundation of the special theory of relativity. मतलब ये कि इसमें आपको पूरा बेसिक बताया जाएगा। लेकिन मैं आपको ऐसा सजेशन दूंगा कि अगर आप लोग का फिजिक्स भी है बीएससी में, तो पहले आप लोग क्या करो, उस स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को पढ़ लो। वहाँ पर जैसे ही आप लोग स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को जस्ट रीड भी करोगे या फिर अच्छे से पढ़ लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा क्या है स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। और मैं ये भी एक सजेस्ट करूंगा आपको कि आप लोग जब मैथमेटिक्स का स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी पढ़ रहे हो तो आप लोग फिजिक्स का पहले पढ़ लेना, क्योंकि वहाँ पर आपको एक्चुअली में बताया जाता है कि मीनिंग क्या होता है स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी का, क्या होता है फ्रेम ऑफ रेफरेंस, क्या होता है non inertial frame of reference, time time relativity, जितनी भी छोटे छोटे टॉपिक है वो आपको यहाँ पर काम आते हैं। वैसे जस्ट मैथमेटिक्स का है तो मैथमेटिक्स अपने हिसाब से आप लोगों को बताएगा जो उसको ज़रूरत है, लेकिन आप लोग को पूरा पता होना कि क्या है स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में। इंट्रो में ये लोग सिर्फ सिर्फ नाम लिख देते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद आप लोग जानते हो, समझते हो कि Special theory of relativity का जो कंसेप्ट है वो हमको न्यूटन ने दिया है। तो सबसे पहले हमको उसी के नाम का एक एक टॉपिक पढ़ना होता है, उसको बोलते हैं हम लोग न्यूटोनियन मैकेनिक्स। फिर उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे मैक्सवेल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इक्वेशन, ठीक है ना। अब आप लोग अगर फिजिक्स में पढ़ चुके होंगे तो आप लोग को पता है कि मैक्सवेल का जो क्या बोलेंगे उसको, मैक्सवेल ने जो अपनी थ्योरी दिया है वो क्या है, बस वो ही यहाँ पर है। बस इसको हम लोग क्या करेंगे, with the help of mathematics में हम लोग पढ़ रहे हैं तो मैथमेटिक्स के हिसाब से इसको सॉल्व करेंगे। फिर हम लोग पढ़ेंगे थ्योरी ऑफ ईथर्स। हम लोग जानते हैं कि जो स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है, जो स्पीड ऑफ लाइट है, वो काम नहीं करती ईथर्स के ऊपर। तो यहाँ पर थ्योरी ऑफ ईथर्स का एक टॉपिक है, वो आपको पढ़ना है। फिर हम लोग पढ़ेंगे स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी और कुछ वहाँ पे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। फिर हमारा अगला है वो है रिलेटिविस्टिक्स काइनेमेटिक काइनेमेटिक्स। इसमें हम लोग फिर इंट्रोडक्शन देखेंगे इसका, फर्स्ट वन इज, फिर हम लोग देखेंगे इवेंट एंड पार्टिकल्स, फिर हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं transformation equation for particle velocities, ठीक है ना। वेलोसिटी क्या होती है, ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है, पार्टिकल्स क्या होता है, इवेंट्स क्या होता है, ये आप लोग फिजिक्स में जानते हो। और हम लोगों ने जब मैथमेटिक्स भी पढ़ा है रिसेंटली कुछ क्वांटम मैकेनिक्स में, तो वहाँ पर भी हम लोग को इस चीज़ों को समझाया गया। फिर हम लोग हमारा फोर्थ टॉपिक पढ़ेंगे, it's called is a relativistic addition law for velocities. फिर यहाँ पे और दो टॉपिक है इसके साथ, और फिर हम लोग पढ़ेंगे ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन फॉर एक्सेलरेशन, फिर transformation equation for Lorentz contraction factor. अब आप लोग को मैं समझाता हूँ कि जब आप लोगों ने <clears throat> फिजिक्स में आप लोगों ने क्या पढ़े होंगे, स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी पढ़े होंगे, तो वहाँ पे आप लोगों ने कुछ रूल्स पढ़े होंगे, इन लोगों के दिए हुए कुछ कंसेप्ट को पढ़े होंगे, जहाँ पे लॉरेंट्स नाम बार बार आता है, ठीक है ना। लॉरेंट्स ने जो अपनी थ्योरी दिया, उसके बाद मैक्सवेल ने दिया, इन सबकी थ्योरीज को ही अपने अपने लोगों ने थ्योरीज दिए, फिर उसने मैक्सवेल ने इतना वो आगे क्यों गया वहाँ पे समझाया गया है। वो अगर आप लोग को समझ जाएगा तो आपको लॉरेंट्स पढ़ने में मज़ा भी आएगा। और क्या होता है फैक्टर, लॉरेंट्स कॉन्ट्रैक्शन फैक्टर क्या होता है, क्या दिया था, वो अगर आप लोग को समझेगा तो आप लोग को जो इसके क्वेश्चन है, इसके रिलेट रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो सॉल्व करने में भी आपको बहुत मज़ा आएगा। फिर हम लोग पढ़ेंगे हमारा last topic, it's called consequence of Lorentz transformation. फिर हम लोग का जो थर्ड नंबर का चैप्टर है, और उसको आप लोग बोल सकते हो चैप्टर नंबर क्या बोलूँगा सेवन। तो यहाँ पर आप लोग को पढ़ना है tensor and time space structure. देखो पूरे स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में सबसे बड़ा चैप्टर यही है, ठीक है ना। यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं है, कुछ लेंदी है, कुछ टॉपिक्स बड़े बड़े हैं बस, ठीक है। और यहाँ पे आप लोग को अच्छे से पढ़ना है टेंसर, ये जो इसकी जो डेफिनेशन है, इसके जो क्वेश्चन है बहुत अच्छे हैं, बहुत मज़ा आएंगे आपको सॉल्व करने के लिए। दो टाइप के टेंसर होते हैं, वो सब हम लोग जब इसको स्टार्ट करेंगे tensor and time space structure, तो वहाँ पर हम लोग इसके ऊपर डिटेल में बात करेंगे। अभी आप लोग सिर्फ समझ लो कि किस चैप्टर में आप लोग को क्या क्या पढ़ना है और क्या क्या पहले से पढ़ के रखना है, तो फिर आप लोग को बहुत काम आएगा। फिर हम लोग पढ़ेंगे राइमेनियन स्पेस, और फिर हमारा लास्ट टॉपिक है इसका स्पेस टाइम स्ट्रक्चर। फिर हमारा लास्ट टॉपिक है it's called relativistic mechanics. ये बहुत बड़ा चैप्टर है, इसको बहुत आप लोग को, अगर आप लोग इसको कॉलेजेस या फिर इसको अगर आप लोगों ने ट्यूशन्स में पढ़ा होगा तो आपको समझ में आएगा। इसको ख़त्म करने के लिए बीस से ज़्यादा दिन लगते हैं, क्योंकि एक एक टॉपिक में अच्छा बड़े बड़े टॉपिक है, उसके बहुत सारे क्वेश्चन है, तो ये आपको पढ़ने में मज़ा भी आएगा और मैं आपको एक और बार बोलूँगा, अगर आप लोग पहले से स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को जानते हो, क्वांटम मैकेनिक्स को जानते हो, इसमें किन किन लोगों ने अपना योगदान दिया उसको समझते हो, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, एनर्जी को समझते हो, मास एनर्जी को समझते हो, तो यहाँ पर आप लोग को और ईजी जाने वाला है रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स को पढ़ने के लिए। तो यहाँ पे आप लोग को सबसे पहले आप लोग देखोगे आपका यहाँ पे इंट्रो रहेगा, फिर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे variation of mass with velocity, फिर हम लोग यहाँ पढ़ने वाले mass energy equivalence is equal to M C square, ठीक है ना। यहाँ पे स्क्वायर पॉसिबल नहीं था, मैंने यहाँ पे स्क्वायर लिखा हुआ। ये क्या है हम लोग जानते हैं, इक्वेशन है किस चीज़ का, मैक्सवेल का, बहुत ही ईजी और बहुत ही फेमस और इंपॉर्टेंट इक्वेशन। इसी के इक्वेशन को बेसिक्स में लेके हम लोग इसको आगे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। फिर हमारा ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन फॉर मास, फिर हम लोग पढ़ेंगे energy equation for momentum and energy, फिर हम लोग पढ़ेंगे energy momentum for four vector, फिर फोर वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन पढ़ेंगे, फिर रिलेटिविस्टिक इक्वेशन ऑफ मोशन, फिर एनर्जी मोमेंटम टेंसर। देखो मैं टेंसर बोल रहा हूँ आपको, बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग को उसको पहले से पढ़ लोगे तो फिर आगे के चैप्टर्स में आपको वो काम आएगा। फिर हम लोग पढ़ेंगे Maxwell equation for electromagnetic theory in vacuum के लिए पढ़ेंगे। हम लोगों ने ईथर के लिए इसके प्रीवियस चैप्टर में पढ़ेंगे, फिर हम लोग इसको वैक्यूम में पढ़ने की कोशिश करेंगे, इसके क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और आप लोग को ये भी लग रहा होगा कि आप लोग यहाँ पर मैथमेटिक्स की बात कर रहे हो, लेकिन आप लोग को कभी-कभी ऐसा रियलाइज होगा कि हम लोग कब मैथमेटिक्स के मैथमेटिक्स से सीधा फिजिक्स की दुनिया में चले जाएंगे और बहुत ज़्यादा आपको मजा आएगा। फिर हम लोग लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे आप propagation of electric and magnetic field strength, और फिर लास्ट टॉपिक है हमारा फोर पोटेंशियल, और फिर हम लोग कुछ इसके कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। मैं आपको बता दूं, जब भी मैं चैप्टर्स आपको फ्यूचर में पढ़ाऊंगा तो मैं चैप्टर के बाद आपको क्वेश्चन भी सॉल्व करके दूंगा, फिर क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद हम लोग कैसे उसको फिजिक्स से रिलेट करते हैं उस टॉपिक के ऊपर भी हम लोग समझेंगे और फिर हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल हुई होंगी और आप लोग को काम आई होंगी, आप लोग को पढ़ने में आसानी जाएंगी। अगली वीडियो हम लोग बात करेंगे नंबर थ्योरी के ऊपर, और वहाँ पर नंबर थ्योरी के ऊपर, और यहाँ पर हम लोग इसको डिटेल में बात करेंगे, समझेंगे क्या होता है नंबर थ्योरी, और ठीक है। और अब मैं आपको बता दूं, आपको जितनी भी RTMNU से रिलेटेड या फिर कोई भी यूनिवर्सिटी रिलेटेड इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग को क्या करना होगा, W W W dot W W W dot study Wala double A dot com, ठीक है। इसमें आपको विजिट करना होगा, आपको वहाँ पे सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और मैं अभी फ्यूचर में जो भी टॉपिक पढ़ाऊंगा उसकी नोट्स भी मैं इस वेबसाइट पे अपलोड कर दूंगा, तो आप लोग यहाँ से जाके उस वेबसाइट्स को देख लेना। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करो। अगली वीडियो हम लोग फिर मिलेंगे, जब तक के लिए गुड बाय। और आपके जो भी डाउट है, जो भी प्रॉब्लम्स, आप लोग कमेंट बॉक्स में हमको बता सकते हो। तो अगली वीडियो हम लोग फिर मिलेंगे, जब तक के लिए गुड बाय।